नमस्कार, A1 recipe with Madhuri channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको मल्टीग्रेन आटे की चकली बनाने की विधि बताने जा रही हूँ। उसके लिए सामग्री है, ये 2 कप चावल लिए हैं। ये मेजरमेंट का कप है, इससे हमने 2 कप चावल लिया है। और 1 कप ज्वारी, 1 कप पोहा, 1 कप चने की दाल, 1 कप मूंग दाल, आधा कप उड़द दाल और ये थोड़ा सा 1 चम्मच जीरा। अब हम सबसे पहले ये सब दालों को भून लेते हैं। सबसे पहले हम चावल भून लेते हैं। हमने ये कढ़ाई रख दी और गैस ऑन कर दी है। इसको स्लो मीडियम आंच पे ही भूनना है, ज़्यादा हाई फ्लेम के ऊपर नहीं भूनना है, मीडियम गैस पे ही भूनना है इसको और चलाते रहना है। इसको हम हल्का, इसका कलर बदल जाए इतना ही भूनना है। ज़्यादा भून लेंगे तो अपनी चकली कड़क हो जाएगी, इसलिए हल्का कलर इसका चेंज हो जाए इतना ही इसको भूनना है। देखिए ये चावल का कलर भी चेंज हो गया है। अब इसको हम दूसरे बाउल में निकाल लेते हैं। गैस बंद कर देते हैं। अब हम ज्वार को भून लेते हैं। इसको भी इसी तरह से थोड़ा हल्का सुनहरा होने तक भूनना है। देखिए ये ज्वार का भी कलर चेंज हो चुका है और इसकी लाई फूटने लगी है थोड़ी। अब इसको गैस को बंद कर देते हैं। अब इसको भी निकाल लेते हैं। अब हम पोहे को भून लेते हैं। इसको भी हल्का सुनहरा भून लेंगे। ये लगातार चलाते रहना है, नहीं तो नीचे से ये जल जाएंगे। ये देखिए ये पोहा भी भून चुका है। सबसे पहले हम गैस को बंद कर देते हैं। इसको दूसरे बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम भूनेंगे मूंग दाल। इसको भी इसी तरह से भूनना है। ये जो हमने 1 चम्मच जीरा लिया है, इसको भी इसी के साथ भून लेते हैं। इसी में डाल देते हैं हम मूंग की दाल के साथ। इसको इसी के साथ भून लेंगे। इसको भी हम दूसरे बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम उड़द की दाल को भून लेते हैं। ये उड़द की दाल भी भून चुकी है, इसको भी हम बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम सबसे लास्ट में चना दाल भून लेते हैं। ये दाल भी हमारी भून चुकी है। देखिए ये सब दालें हमारे मिक्स होके कम से कम 1-1.5 किलो हो चुकी है।
इसको हम आटे से थोड़ा हल्का दरदरा पीसेंगे। ठंडा होने के बाद उसके बाद हम इसकी chakli बनाएंगे। चलिए हम अब chakli बनाते हैं। उस दिन हमने ये chakli का आटा पीस लिया है और इसके लिए हमने सामग्री ली है। उसमें से हमने इस कप से 2 कप आटा लिया है। ये हमने 2 कप आटा लिया है। तलने के लिए तेल लिया है, हींग लिया है थोड़ा सा, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ी सी पोस्तु दाना आधा चम्मच, 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच सोप पाउडर और धनिया पाउडर आधा चम्मच, तिल 1 चम्मच और आधा चम्मच वो लिया है, अजवाइन लिया है। चलिए हम सबसे पहले आटा गूंथने के लिए ये 2 कप हमने पानी लिया है, उसको हम गुनगुना गर्म करेंगे। और अब हमने ये गैस पे कढ़ाई रख दी है और ये मोहन डालने के लिए ये 2 चम्मच हम तेल डाल देंगे। इसको हल्का गर्म करना है, ज़्यादा कड़क नहीं करना है इसको। चलिए हम अब chakli का डो तैयार करते हैं। ये 2 कप आटा, ये आधा चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच तिल, ये आधा चम्मच अजवाइन लिया है। इसको हम हाथ पे क्रश करके लेंगे ताकि इसका अच्छा स्वाद आ जाए। आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच सोप पाउडर, ये पोस्तो दाना आधा चम्मच, जीरा पाउडर आधा चम्मच और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये थोड़ी सी हींग डाल दी हमने। अब हम इसमें ये तेल डाल देंगे। थोड़ा हल्का गर्म किया हमने, ज़्यादा नहीं किया है। इसको चम्मच से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। इससे क्या होता है, तेल नहीं सोखती है chakli, इसलिए हम थोड़ा सा नींबू का रस डाल देते हैं। इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए इस तरह की मुट्ठी बननी चाहिए, ऐसा मोहन लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूंथना है। देखिए इस तरह से ये डो हमने ये तैयार कर लिया है डो। इसको हम 5-10 मिनट रेस्ट करने के लिए रखते हैं। उसके बाद हम इसकी chakli तलेंगे। ये 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको ये सांचे में भरेंगे। हाथ को तेल लगा के इसकी लोई तैयार करेंगे पहले इस तरह से। अब ये हमने सांचा लिया है chakli का, इसमें हम डालेंगे। इसको अच्छी तरह से प्रेस करके भरना है, नहीं तो बीच में chakli टूट जाएगी। जब तक ये तेल गर्म होता है तब तक हम अब chakli तैयार करेंगे। चलिए अब हम chakli कैसे निकालते हैं ये बताते हैं। सबसे पहले हम इसको थोड़ा तेल लगा देते हैं प्लेट को। देखिए इस तरह chakli निकालनी है, बिल्कुल धीरे धीरे घुमाना है।
लगातार आनी चाहिए। इसके जो लाइन है बराबर जुड़ी हुई रहनी चाहिए। देखिए अब इसको चिपका देना है लास्ट में। इसी तरह से हम दूसरी चकली तैयार करते हैं। अब हम चकली को इस तरह से डालेंगे। इसको अभी चलाना नहीं है। अब इसको मीडियम गैस पे ही सेकना है। ज़्यादा हाई पे सेकोगे तो अंदर से ये चकली कच्ची रह जाएगी। ये चकली बनके तैयार है। देखिए कितनी खस्ता बनी है ये। आप आवाज़ से भी देख सकते हो कितनी खस्ता बनी है। देखिए, इसे तलते समय ध्यान रखना है, ज़्यादा आंच पर नहीं तलना है, स्लो मीडियम आंच पर ही इसे तलना है। ज़्यादा आंच पर तलने से ये चकली अंदर से कच्ची रह जाएगी। ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। इसका आटा आप ज़्यादा पीसकर साल भर भी रख सकते हैं। ये आटा खराब नहीं हो सकता। और अब जब मर्जी हो जाए तब चकली बना सकते हैं। इस दिवाली पर आप जरूर बनाइए और आने वाले मेहमानों को और अपने परिवार को जरूर खिलाइए। सबको बहुत पसंद आएगी।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को subscribe, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए। और मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।